वो पवित्र शिला जिसको देखने के लिए दूर दूर से लोग आ रहे हैं देखे कितने करीब से वो पवित्र शाली ग्राम शिला जिसको देखने के लिए जहां जहां ये शिला गई वहाँ वहाँ लोगों का हुजूम मैलाए हो युवा हो बुजर्गों बच्चे हो सब क्योंकि इसकी सब एक जलक पाना चाहते हैं बस पलक पावड़े विछाए प्रतीक्षा करते रहे घंटों प्रतीक्षा करते रहे बहुत बड़ा सौभाग इसलिए भी है कि इस आंदोलन की सुरुवास से मैं रहा और इस आंदोलन के प्रत्थम चरण में मैं 40 दिन जेल में भी रहा और आज साक्षात मंदिर निर्माल को अपने सामने देख रहा हूँ शालिग्राम ग्यातरा रवाना हो रही है आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये जो लोग हैं ये लेकर के आ रहे हैं शालिग्राम ग्यातरा को और पीछे शालिग्राम ग्यातरा है यानि वो देव शिला शालिग्राम शिला जिसको देखने के लिए जहां जहां ये शिला गई वहाँ वहाँ लोगों की भीर उमर पड़ी लेकिन अब गोरगनात मंदिर कल मधिर आतरी में यहाँ पर यह शिला पहुंची थी यहाँ से यह शिला निकल रही है आप रामनगरी अयोध्या के लिए रवाना होगी यानि कि यह रवानगी है अब अपने फाइनल आप कह सकते है डेस्टिनेशन के लिए रामनगरी के लिए लेकिन इस बीच हम देख रहे हैं कि जो लोग हैं जो सादू संत हैं वो सबी इसमें शामिले उस लोगों से बात भी करते हैं यह वताईए गोरगनात मंदिर से अब शिला निकल रही है कितना आज का दिन खास है और यह अयोध्य में एक दर्ज हो जाएंगे कि हम लोग भी इस चिला के पूजन में समय लित हुए थे मैं चाहूंगी वीडियो जैनल संजे सिंग दिखाएं आपको मेरे पीछे वो शिला है शालिक राम शिला देव शिला जिसको देखने के लिए बहुत जादा भी इस समय गोरगनात मंदि में भी है हम लोग यहां पर चल रहें कुछ लोग दोनों तरफ खड़े हैं और इस शिला के दर्शन करना चाहते हैं और लोगों से भी बात करेंगे यह बताईए कि शिला यात्रा में आप शामिल है कितने सौभागी की बात आपके लिए बहुत बड़ा सौभागी इस बात में मोख्श के बरावर है और यह मार्ग जिस मार्ग से होकर यह सिला जा रही है यह मार्ग पर जितने लोग रह रहा हैं वो इतने सौभाग शाली हैं कि वह साक्षात रूप से प्रभु सिर्राम और माता शिला दिखाना चाहूंगी अपने दर्शकों को वह पवित्र जिसको देखने के लिए दूर दूर से लोग आ रहे हैं देखे कितनी करीब से वो शिला उसका दर्शन हम गुड्यू स्टुडे के दर्शकों को करा रहे हैं वो पवित्र शाली ग्राम शिला जिसको देखने के लिए जहां जहां यह शिला गई वहां वहां लोगों का हुज मैलाए हो युवा हो बुजर्ग हो बच्चे हो सब क्योंकि इसकी सब एक जलक पाना चाहते हैं बस पलक पावड़े बिछाए प्रतीक्षा करते रहे घंटों प्रतीक्षा करते रहे और मैं दिखाना चाहूंगी यह देखिए पूजा की गई है इसके नीचे यह जो फूल अमीद है कि शिला से रामलला के बाल स्वरूप प्रतिमा का निर्मान होगा तो ये शिला अब गोरकनात मंदिर क्योंकि गोरकनात मंदिर राम मंदिर अंदोलन में भी एक बड़ा पढ़ा हो रहा है मदिर आतरी में शिला यहां पहुंची थी और इसके बात आप देखिए यह आस्ता अभी वे पुश्वार्षा कर रहे हैं अभी पुश्वश्षा कर रहे हैं दूनों हाच जोड़ करके और यहां पर शामिल से बात भी करते यह वताईे कितने खुशी की बात है यहां उनको होना चाहिए पीछे एक बार फिर से क्योंकि शिला का दर्शन दर्शकों को एक बार फिर कराते हैं उसके पास जाने की कोशिश हला कि कैमरे की नजर से आप देखेंगे तो बिलकुल हम देख सकते हैं कि वो शिला किस तरह से नेपाल से लाई जा रही है नेपाल की काली गंड़की नदी जहां पर शाली ग्राम शिला मिलती है वहां से छोटी सी शाली ग्राम शिला होती है लोग अपने घर में उसकी पूजा करते हैं और ये इतनी बड़ी शिला नेपाल से लाकर के बिहार के तमाम जिलों से होकर के मदुबनी से मुझफरपुर से गुपाल गंच से होते हुए कल कुशीनगर पहुची यानि यूपी बिहार के बॉर्डर पर पहुची और उसके बाद अब ये शिला यहां गोरकनात मंदिर मद पाना किया जा रहा है अब आयोध्या तक के रास्ते में जहां जहां ये शिला जाएगी वहां वहां इसके स्वागत में जैसा की जनकारी मिल रही है दोनों तरफ सड़कों के लोग खड़े होंगे क्योंकि बीट से जब ये गुज़रेगी तो कहीं न कहीं इसकी एक जलक प करके वो शिला जो शालिगराम को पूछते सभी हैं लेकिन ये शालिगराम शिला और भी जादा आस्था के केंद्र बिंदू में इसलिए बनी हुई है क्योंकि इससे लोगों को उमीद है कि राम मंदिर में जो प्रतिमा होगी बाल सुरू रामलला की उसका निर्माड होगा पीछे हम देख रहे हैं ये बताइए कि यहां गोरकनाद मंदिर में ये शिला रुकी रात्री विश्राम की अहला कि मद्धिर रात्री में पहुची थी आयोध्या कब तक पहुचने की उमीद है और आप लोग कहा तक जाएंगे आप लोग शेहर की सीमा तक छोड़े जाए है तो लोगों के मन में भाव किस तरके हैं आपके मन में आपके लिए कितना सौभागे का यह बहुत बड़े सौभाग की बात है कि हम लोगों के सामने ऐसा अदभुच्छन देखने को मिला है तो लगातार ये शिला चल रही है आप देखिए श्रीराम भी इसके उपर है कि वो भी बेटी और दामाद के घर आए हैं तो बहुत ही भावनात्मक एक महल भी है